हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से शिक्षा और रोजगार से जुड़ी पल पल की अपडेट देते रहता हूं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे कि एडमिशन जो होने वाला है अभी वर्तमान में प्री डीएड और प्री बीएड का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके माध्यम से बीएड और डीएड कॉलेजों में एडमिशन की प्रक्रिया चलनी है, तो उन्हीं की पूरी जानकारी अर्थात एडमिशन 2022 की जो पूरी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि 2021 में बीएड और डीएड का कट ऑफ कितना रहा था प्री का। साथ ही साथ हम बात करेंगे दोस्तों डीएड में कितने कॉलेज हैं, डीएलएड में कितने कॉलेज हैं, बीएलएड में या बीएड में कितने कॉलेज हैं, सरकारी प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस कितना है, इन तमाम बिंदुओं पर चर्चा हम इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। दोस्तों दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखेंगे ताकि आपको पूरी जानकारी संक्षेप में समझ आए। आपका जितना भी नंबर बन रहा हो दोस्तों, क्या आपको वास्तव में उतने नंबर में कॉलेज में एडमिशन हो पाएगा? क्योंकि इस बार जो कंपटीशन बहुत हाई रहा है, इसलिए नंबर भी हाई चाहिए दोस्तों। तो उनकी हम तमाम जानकारियाँ इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। चलिए देर न करते हुए हम चर्चा की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों कि 2021 में जब एग्ज़ाम लिया गया था प्री डीएलएड का, तो प्री डीएलएड 2021 में क्या रहा कट ऑफ, अर्थात कितना नंबर वालों का सिलेक्शन पिछले साल हुआ था। तो देखिए दोस्तों, टोटल सीट है सर, आ, सरकारी है 2500 सीट है हमारे प्रदेश में डीएड कॉलेज में सरकारी सीट, जिसमें आपका कैटेगरी वाइज हम बात करें कट ऑफ की, साथ ही साथ तमाम बिंदुओं पर हम बात करें दोस्तों। तो देखिए आपका एसटी कैंडिडेट की जो उम्मीदवार थे उनके लिए अलग-अलग आरक्षित कैटेगरी है, कट ऑफ है, जिसमें एसटी कैंडिडेट को 40 नंबर में कॉलेज मिल गया था दोस्तों। एससी की हम बात कर लें तो 45 नंबर वाले जो एससी कैंडिडेट हैं उनको कॉलेज मिल गया था। ओबीसी कैंडिडेट में थोड़ा हाई जाता ही है दोस्तों, आप सबको पता है। तो ओबीसी में 50 नंबर वालों का, 50 से 52 नंबर वालों का चयन कॉलेज के लिए हुआ था। साथ ही साथ जनरल कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए 60 नंबर में पिछले बार में चयन हुआ था दोस्तों। ये डीएलएड कॉलेज की बात मैं कर रहा हूँ, लेकिन इस बार क्या हो सकता है कट ऑफ, उसकी भी हम जानकारी देखेंगे। इस बार थोड़ा हाई गया है दोस्तों।
तो आखिर कट ऑफ क्या होगा 2022 में, क्योंकि मॉडल आंसर जारी कर दिया गया है, बहुत जल्द इसका जो रिजल्ट अभी आने वाला है। तो देखिए एसटी कैंडिडेट का जो कट ऑफ है 45 जाएगा इस बार लगभग। साथ ही साथ एससी कैंडिडेट का 50 के आसपास जाएगा। ओबीसी से यदि आप आते हैं दोस्तों तो 55 नंबर तक यदि आपका ओबीसी में है तो चयन हो सकता है। इसके अलावा जनरल कैटेगरी में पैंसठ नंबर वालों का चयन कॉलेज में होगा। तो इस प्रकार का जो कट ऑफ है 60 से पैंसठ जा सकता है, 50 से 55, इस प्रकार से दो चार नंबर का आगे पीछे होगा दोस्तों। इस बार पिछली बार के तुलना में लगभग चार पाँच नंबर का प्लस ही जाएगा कट ऑफ की अगर हम बात करें तो। साथ ही साथ दोस्तों हम बात कर लेते हैं बीएड का कट ऑफ क्या होगा। तो देखिए इस बार की जो बीएड की परीक्षा है आप सभी को पता होगा दोस्तों, दो लाख आवेदन गया था, तो इस बार कट ऑफ भी हाई जाने वाला है। यदि हम बात करें बीएड की कट ऑफ की, तो यदि एससी कैटे एसटी कैटेगरी से आप आते हैं तो 45 नंबर कट ऑफ जाने की संभावना बन रही है। साथ ही साथ एससी कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए 48 नंबर तक का संभावना दिखाई दे रहा है दोस्तों। ओबीसी से यदि आप आते हैं तो 50 अंक आपको लाना अनिवार्य है। साथ ही साथ जनरल कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए 60 एबव हो जाएगा। इस प्रकार थोड़ा सा कट ऑफ पिछली बार की तुलना में इस बार बढ़ा है दोस्तों, तो थोड़ा सा मुश्किल होगी इस बार कॉलेज हासिल करने में, मगर कॉलेज मिल जाएगा। अच्छा कॉलेज मिलना थोड़ा मुश्किल है। यदि हम बात करें फीस की दोस्तों और कॉलेज डिटेल्स की, कहाँ कहाँ कितने कॉलेज हैं और उनकी पूरी फीस कितनी है, तो देखिए दोस्तों हम बात करें डीएलएड में फ़ीस की कि जो डीएलएड पाठ्यक्रम है उसमें कितना फ़ीस लिया जाता है। तो कॉलेज जो है ए ग्रेड और बी ग्रेड के अलग-अलग कॉलेज होता है दोस्तों, और उसमें जो फीस भी है अलग-अलग निर्धारित रहता है। यदि हम अलग-अलग कॉलेज वार फीस की बात करें तो लगभग आपको उन्नीस हज़ार से बीस हज़ार रुपये प्राइवेट कॉलेज की मैं फ़ीस की बात कर रहा हूँ दोस्तों, बीस हज़ार रुपये तक की जो फीस है शुरू साल में आपको लग सकता है। ये तमाम कॉलेजों की मैं बात करूँ, देखिए इसमें बहुत सारे कॉलेज का नाम दिया गया है, जिसमें पंडित हरिशंकर शिक्षा महाविद्यालय जांजगीर में उन्नीस हज़ार फीस है, JRD college of education Pamgarh में उन्नीस हज़ार फीस है, लाल बहादुर शास्त्री कॉलेज बलौदा में उन्नीस हज़ार फीस है। ऐसे ही राहत सोसाइटी में बीस हज़ार हैं, भारतीय स्कूल ऑफ एजुकेशन राहत में उन्नीस हज़ार हैं, श्यामा शिक्षा महाविद्यालय में शक्ति में बीस हज़ार फीस है, अभिमान डीएड कॉलेज रायगढ़ में उन्नीस हज़ार फीस है। इस प्रकार से उन्नीस बीस उन्नीस बीस लगभग आप राउंड अराउंड आसपास अगर मान के चले दोस्तों तो प्राइवेट कॉलेज में बीस हज़ार रुपये प्रति वर्ष फीस आपको डीएलएड पाठ्यक्रम के लिए देना होगा। ये तो हुआ दोस्तों डीएलएड पाठ्यक्रम में प्राइवेट कॉलेज की जो फीस है। इसके अलावा यदि हम बात करें सरकारी कॉलेज के फीस की दोस्तों, तो वर्तमान में मैं खुद डीएलएड किया हूँ तो सरकारी जो कॉलेज है वहाँ पर जब शुरू साल में आप एडमिशन लेते हैं तो आपकी जो फीस है दोस्तों तीन हज़ार पाँच सौ रुपये लगता है, जिसमें पाँच सौ रुपये कौशन मनी का लगता है, तीन हज़ार रुपये फीस। इस प्रकार से पैंतीस सौ रुपये आपको फीस लगेगा और सेकंड ईयर में ये फीस तीन हज़ार रुपये हो जाता है, अर्थात पाँच सौ रुपये कम लगता है। इस प्रकार से तीन चार हज़ार ही फीस सरकारी कॉलेज में लगता है डीएलएड पाठ्यक्रम में एडमिशन के लिए। तो सरकारी कॉलेज में बहुत कम फीस लगता है दोस्तों। यदि आपका अच्छा रैंक है तो सरकारी कॉलेज में आराम से आपका चयन हो जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें बीएड में दो वर्षीय जो पाठ्यक्रम होता है बैचलर ऑफ एजुकेशन, तो बीएड में कितना फीस लगता है? तो देखिए दोस्तों, यह जो फीस है दो हज़ार इक्कीस बीस इक्कीस की अवधि में निर्धारित किया गया है, जिसमें बीएड महाविद्यालयों में कितना कितना फीस लगता है उनकी जानकारी दी गई है। इसमें भी सेम कंडीशन बनता है दोस्तों, अर्थात ए ग्रेड बी ग्रेड के जो कॉलेज हैं उसके आधार पर फीस कम ज़्यादा है। जिसमें यदि हम 2021 की बात करें, 2021 सत्र की बात करें दोस्तों, देखिए आपका शांतिबाई शिक्षा महाविद्यालय महासमुंद में तीस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये फीस है। वैसे ज्ञान गंगा स्कूल के पास बिजनेस आयु कुती स्कूल ऑफ मैनेजमेंट में है उनतीस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। एस डी कॉलेज नवागढ़ में है आपका जिला जांजगीर में उनतीस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। साथ ही साथ K B Patel college of education Koriya में है उनतीस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। इस प्रकार से अलग अलग फीस निर्धारित की गई है। देखिए कमला नेहरू महाविद्यालय रानी रोड कोरबा में है आपका इकतीस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। तो लगभग हम कहें दोस्तों बीएड कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज की हम बात कर रहे हैं, प्राइवेट कॉलेज में जो फीस है इतना मान के चलिए कि तीस से पैंतीस हज़ार रुपये तक की फ़ीस आपको प्राइवेट कॉलेज में देना पड़ेगा प्रति वर्ष। तो तीस से पैंतीस हज़ार रुपये रेगुलर की हम बात कर रहे हैं दोस्तों, रेगुलर में इतना फीस आपको लगेगा। दोस्तों यदि आप इनका अन्य डिटेल्स चाहते हैं कॉलेज में आप जा कर के भी जानकारी ले सकते हैं, लेकिन तीस से पैंतीस हज़ार रुपये तक कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है। जो पुराना कॉलेज हैं, जो फेमस हैं दोस्तों, वहाँ पर फीस थोड़ा ज़्यादा लगता है। जो नवीन कॉलेज हैं उनमें फ़ीस एक आध हज़ार की कम होती, ज़्यादा कम नहीं होता। तीस से पैंतीस हज़ार रुपये तक की फ़ीस आपको प्राइवेट कॉलेज के लिए देना पड़ेगा बीएड में। यदि हम बात करें दोस्तों बीएड के जो सरकारी कॉलेज हैं वहाँ पर कितना फ़ीस लगता है, तो सरकारी कॉलेज की अगर हम फ़ीस की बात करें तो साढ़े सात आठ हज़ार के आसपास आपको एक साल का फ़ीस लगता है। और आपको इस आप कहना चाहिए दोस्तों स्कॉलरशिप में आपको उतना पैसा भी रिटर्न आ जाता है, ऐसा नहीं है। लेकिन फ़ीस की हम बात करें तो सात आठ हज़ार रुपये तक की फ़ीस एक साल में लगता है गवर्नमेंट कॉलेज में बीएड के लिए, बैचलर ऑफ एजुकेशन के लिए। हमारे प्रदेश में तीन चार कॉलेज ही हैं बीएड के, गवर्नमेंट कॉलेज में तीन से पाँच छः कॉलेज ही होंगे, बहुत कम ही सीट है दोस्तों। तो उसमें आ, कहना चाहिए सीट मिलना बहुत मुश्किल है। उसके लिए आपको कम से कम सत्तर से एबव अंक लाना अनिवार्य है, तभी आपका बीएड में गवर्नमेंट कॉलेज में हो सकता है। दोस्तों, आपका चयन आराम से हो जाएगा यदि आपने अच्छा अंक लाया है। थोड़ा बीएड में थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। अगर अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो कोई समस्या नहीं होगी। यदि कम मार्क्स आ रहे हैं तो काउंसलिंग को थोड़ा सा सोच समझ के ज़रूर डालें, क्योंकि जैसे ही आप वरीयता क्रम डालेंगे उसी के हिसाब से आपका चयन निर्धारित होता है। तो वरीयता क्रम डालने से पहले विचार विमर्श कर लें कि कौन से कॉलेज का नाम हम पहले देंगे ताकि हमारा सिलेक्शन जल्दी हो सके। तो बस दोस्तों, इस वीडियो में हम इतनी ही चर्चा करेंगे। वीडियो को लंबा लंबा नहीं खींच सकते क्योंकि लंबा वीडियो हो जाता है। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। हम अपने चैनल के माध्यम से जॉब से रिलेटेड तमाम जानकारियाँ आप तक पहुँचाते रहते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। एक बात और दोस्तों, कॉलेज लिस्ट की हम बात करें, कॉलेज डिटेल्स की हम बात करें, तो मैं अपना जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पर बीएड और डीएड जो कॉलेज है उनकी डिटेल्स डाल दूंगा, फीस की जानकारी भी मैं कंप्लीट डाल दूंगा। आप वहाँ से भी जाएंगे और पीडीएफ को डाउनलोड करके देख सकते हैं। मेरा टेलीग्राम ग्रुप है CG JOB EDUCATION, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया रहता हूँ। आप वहाँ से डायरेक्ट आप लिंक पे जा कर के मेरे ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।